नमस्कार दोस्तों, Ro Filter Support में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने वाटर purifier में जो इलेक्ट्रिक कनेक्शन होता है वो AC में सही होता है या DC में सही होता है। दोस्तों वैसे देखा जाए तो AC और DC दोनों कंबाइन कनेक्शन कुछ वाटर purifier में किए जाते हैं। दोस्तों मैं पहले आपको AC और DC में क्या फ़र्क होता है इसके बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। दोस्तों AC कनेक्शन का मतलब होता है अपना जो SMPS होता है अपने वाटर purifier का, SMPS के पहला जो wairing होता है उसको AC wairing कहते हैं और SMPS के बाद का जो wairing होता है उसको DC wairing कहते हैं। दोस्तों कुछ वाटर purifier ऐसे होते हैं, जनरली जो लोकल वाटर purifier होते हैं वो AC और DC कंबाइन, AC में भी wairing होता है और DC में भी wairing होता है, मिक्स wairing होता है। तो उसको हम क्या कहते हैं जनरली, उसको AC wairing कहते हैं। दोस्तों कुछ वाटर purifier ऐसे होते हैं जो, जो SMPS होता है, SMPS के बाद, SMPS के बाद पूरा wairing होता है, उसको हम DC wairing कहते हैं। दोस्तों जनरली ज़्यादातर ब्रांडेड वाटर purifier में DC इलेक्ट्रिक कनेक्शन होता है, AC में wairing नहीं होता है, 100% DC में इलेक्ट्रिक कनेक्शन होता है। लेकिन लोकल में हमारे AC में भी होता है और DC में भी होता है, दोनों मिक्स होता है। दोस्तों दोस्तों अगर सेफ्टी की चीज़ हम दिमाग में रखते हैं, ध्यान में रखते हैं, तो DC wairing आपको सबसे बेटर wairing होती है। दोस्तों DC wairing में होता क्या है, उसमें वोल्टेज कम होता है, इतना कम होता है कि उसको अगर हाथ भी आप लगाते हैं तभी भी कुछ नहीं होता है। तो सेफ्टी के हिसाब से DC wairing आपको सबसे परफेक्ट है। मैंने जितने भी अभी तक के ब्रांडेड वाटर purifier देखे हैं, केंट के, लिव प्योर के, एलजी के, तो ये वाटर purifier टोटल DC में चलते हैं, AC में उसका उनका कनेक्शन नहीं होता है। लेकिन दोस्तों हमारे जो लोकल वाले वाटर purifier होते हैं उनका AC में कनेक्शन होता है। AC का ड्रॉबैक यही होता है कि उसमें डायरेक्ट करंट होता है, जो हमारे घर में वो करंट होता है वही करंट हमारे वाटर purifier में करंट मौजूद रहता है। अगर हम गलती से भी उसको अगर हाथ लगाते हैं, लगता है हाथ, तो बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है। अगर हाथ भी नहीं लगाते हैं हम, अगर लीकेज होता है, कहा पाइप फट जाता है या आरओ में हमारे पानी घुस जाता है किसी वजह से, अगर फिल्टर लीकेज होता है, कुछ भी हो जाता है, तो इसमें होता क्या है, AC में कनेक्शन होने के कारण बहुत बड़ा एक्सीडेंट होने की आशंका रहती है। दोस्तों इससे बेटर अगर इसको आपको टालना है, इससे बेटर आपको DC में कनेक्शन करवा कर लेना है। SMPS के पहले की जो केबल है वो थोड़ी भी कट नहीं होनी चाहिए। अगर वो थोड़ी भी कट नहीं होगी तो आपके वाटर purifier का जो SMPS है पूरी तरह से आपको सेफ्टी प्रोवाइड करेगा। दोस्तों अगर आपकी केबल थोड़ी भी कट है इधर उधर तो SMPS गारंटी नहीं दे सकता है कि आपको सेफ्टी प्रोवाइड होगी या नहीं होगी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। पुराने है तो लाइक कीजिए, नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.